26 वर्षीय Stanzin Norgyas Ladakh क्षेत्र से सिपाही रैंक के एक आर्मी अफसर नियुक्त होने वाले पहले व्यक्ति बने। Stanzin Norgyas ने चार साल तक सेना में सिपाही के रूप में Ladakh स्काउट्स रेजिमेंट में काम किए। फिर वह आर्मी कैडेट कॉलेज एसीसी में शामिल हो गए, जो जवानों को ऑफिसर्स बनने के लिए तैयार करता है। फिर उन्हें आर्मी कैडेट कॉलेज ने प्रिकमीशनिंग प्रशिक्षण के लिए इंडिया मिलिट्री अकादमी को रेकमेंड किया, जिसे उन्होंने शनिवार दिसंबर 10 को पूरा किया। वह लेफ्टिनेंट के रूप में आर्मी आर्टिलरी रेजिमेंट में शामिल होंगे। Stanzin Norgyas ने कहा, यह अत्यंत गर्व की बात है कि मैं राइफलमैन के पद पर सिपाही के रूप में शामिल होने के बाद सेना अफसर के रूप में कमीशन प्राप्त करने वाला Ladakh का पहला सेवारत कर्मी बन गया हूँ।